तो फ्रेंड, आज हम बिना ओटीपी के यानी कि मोबाइल नंबर की भी जरूरत नहीं पड़ेगी और हम आधार कार्ड को डाउनलोड करना आपको बताएंगे कि कैसे हम आधार कार्ड निकालेंगे बिना ओटीपी और बिना मोबाइल नंबर के। तो फ्रेंड, अगर आपका आधार कार्ड कभी भविष्य में खो जाए या फिर आपका आधार कार्ड खो चुका है या कोई और प्रॉब्लम है तो इस वीडियो को आप पूरा जरूर देख लीजिएगा। अगर आपका भविष्य में आधार कार्ड खो जाता है तो आप उसको निकाल सकते हो बिल्कुल मोबाइल से और बिल्कुल नए जैसा ओरिजिनल निकाल सकते हो, ठीक है ना। मैं कभी भी कोई वीडियो फेक नहीं बनाता। तो आपको अपना जो है गूगल ओपन करना है। एक मैं वेबसाइट बता रहा हूं, इस वेबसाइट के जरिए आप अपना आधार कार्ड जो है निकाल सकेंगे, बिल्कुल सिंपल है, ठीक। तो यहां पर आपको जो है गूगल वाला ये ऑप्शन आता है, यहां पर आपको टाइप करना है यू आई, ठीक, ध्यान से देखिएगा, U I D A I, ठीक। यह एक वेबसाइट है, इसको हम जैसे यहाँ सर्च बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये इस तरीके से ओपन होकर के आ जाएगी। आपको ये जो फर्स्ट वाला ऑप्शन दिख रहा है ना, ये अंगूठे जैसा निशान, तो आपको इस वाले ऑप्शन पर, सबसे पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना। तो ये गवर्नमेंट की official website U I D A I open होकर के आ जाती है। तो ये वेबसाइट कुछ इस तरीके से ओपन होकर के आएगी। आप एक एक पॉइंट देखिएगा, ठीक। यहां से आप इसको डेस्कटॉप साइज में भी कर सकते हैं अगर आप चाहें, और नहीं चाहें तो कोई दिक्कत नहीं, ऐसे में भी आप देख सकते हैं, ठीक। यहां पर अगर आप देख पा रहे होंगे तो यहां पर आपको ऑप्शन दिखा रहा होगा प्राप्त, मतलब आधार कार्ड प्राप्त करें, ठीक। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है, आधार कार्ड प्राप्त करें, इस पर हम क्लिक कर देते हैं। या फिर लिखा होगा, अंग्रेजी में आप चला रहे हैं इंग्लिश में तो गेट आधार कार्ड लिखा होगा, ठीक। यहां पर अगला पेज जो है कुछ इस तरीके से ओपन होकर के आएगा। तो यहां पर आप देख पा रहे होंगे दो तीन ऑप्शन दिए हैं, तीन चार, लेकिन आपको यहां पर देखना है ई आधार डाउनलोड करें, ठीक। आपको ये ऑप्शन दिख रहा है ना, पहले दूसरे तीसरे नंबर पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा ई आधार डाउनलोड करें, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। तो अगला जो पेज है वो इस तरीके से ओपन होकर के आएगा, डाउनलोड आधार, ठीक। तो आपको यहाँ पर आधार नंबर डाल देना है, ठीक है ना। यहाँ पर आपको आधार नंबर डालना है और यहाँ पर I want जो है मास्केट आधार, ये जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करके और यहाँ पर आपको कैप्चर फिल कर देना है। कैप्चर फिल कर देने के बाद आपको यहाँ पर आप फेस माउथ से भी इसको स्कैन कर सकेंगे। जरूरी नहीं है कि आपके, आपका जो मोबाइल नंबर है वह होना जरूरी है। तो यहाँ पर हम जो है आधार कार्ड नंबर डाल देते हैं। तो अब आप ध्यान दीजिए थोड़ा, यहाँ पर आपको आधार कार्ड नंबर हमने डाल दिया है, I want पर क्लिक कर दिया। अगर एक कैप्चर कोड आपको समझ में ना आए तो आप इस पर एक बार क्लिक करेंगे, जो सर्कल दिख रहा है ना, तो ये दू, दूसरा जो है यहाँ पर कैप्चर कोड आ जाएगा, तो आप इसको दोबारा से भर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर फेस आपको जो है फेस है उसको एक जो है डिटेक्ट कर लेगा और उसी के आधार पर निकाल देगा, उसी से ये वेरिफिकेशन कर लेगा, ठीक। जरूरी नहीं है कि आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना पड़े, तो हम यहाँ फेस आउट पर क्लिक कर देंगे और जैसे यहाँ पर हम देखिए क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ये इस तरीके से जो है ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए प्लीज, यहाँ पर आपको जो है ये कह रहा है कि आपके जब आप इसको डिटेक्ट करेंगे, जब आप इसको, इसके कैमरा ओपन हो जाएगा फ्रंट वाला, ठीक, और आपको जैसे हम सेल्फी लेते हैं ना उस तरीके से आपको लेना है और आपके मुंह पर ये छाया नहीं होनी चाहिए, आधे चेहरे पर और पूरे चेहरे पर भी छाया नहीं होनी चाहिए। अब देखिए मैं कैसे करता हूं, मैं आपको दिखा देता हूं एक बार खुद कैमरे से, ठीक। ओके मैं करूंगा और डिटेक्ट भी करूंगा, ठीक।
मैं यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देता हूँ। देखिए इस पर मैंने ओके पर क्लिक किया और जैसे यहाँ पर क्लिक करता हूँ थोड़ी देर बाद यहाँ पर प्रोसेस चलेगी, उसके बाद देखते हैं। तो यहाँ पर ये लिखा आ गया है, मैं आपको दिखा देता हूँ, पढ़ के दिखा देता हूँ। Aadhaar U I government I want to camera. तो हम यहाँ पर अलाउ पर आपको क्लिक कर देना है, यहाँ पर हम अलाउ पर क्लिक कर देंगे और जैसे ही अलाउ पर क्लिक करते हैं अब देखिए मेरा कैमरा जो है चालू हो चुका है, ठीक है। मैं फ्रंट लाऊंगा इसको और मैं देखता हूं, इसको मैं देख रहा हूं। तो आपको थोड़ी देर तक आपका कैमरा आपको लगाए रहना है, वो ऑटोमेटिकली ही डिटेक्ट कर लेगा और जैसे ही डिटेक्ट करता है वो पहुंचा देता है आपके इस ऑप्शन पर। अब हम आपको बैक कैमरे से दिखाते हैं।
तो कुछ इस तरीके से ऑप्शन आ जाते हैं। यहाँ पर ये जो है हमें कुछ आंसर देने होते हैं। तो यहाँ पर हमें फर्स्ट वाले ऑप्शन पर यस कर देना है और यहाँ पर ये पूछता है कि आपको आधार कार्ड जब आपने बनवाया था तो उसका जो है आपका कैसे हो गया था वेरिफिकेशन, मतलब कितने दिन में आपको मिल गया था। तो आप यहाँ पर विद इन पाँच डे पर जो है क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पर वेरीफाई एंड डाउनलोड पर आप क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, अब देखिए आपका आधार कार्ड जब डाउनलोड हो जाएगा तो उसको कैसे खोल सकेंगे, उसमें एक पासवर्ड डालना होगा। पासवर्ड कैसे बनता है ये भी सरकार ने जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है उसने बताया है कि यहाँ पर आपको अपना नाम, जैसे अगर आपका नाम है लता कुमारी, ठीक, आपका कुछ भी नाम हो सकता है, तो यहाँ पर स्पेशल लिखा है कि फर्स्ट पहले आपके नाम के पहले चार अक्षर आपको डालने हैं, उसके बाद आपकी जो date of birth है यानी कि जन्म तिथि है उसकी आखिरी संख्या यानी कि जो सन है वो आपको डालनी है। जैसे यहाँ लता कुमारी है तो यहाँ पर कैपिटल में डालना होगा आपको password L A T A और उन्नीस सौ अट्ठासी, ठीक। अगर आपका नाम अकेला तीन अक्षर का है तो आपको तीन अक्षर पूरे डाल देने हैं, उसके बाद date of birth डाल देनी है। अगर आपका अक्षर चार नंबर, चार अंक का है तो पूरे चार अंक डाल देने हैं और आपको उसके बाद जो है जन्म तिथि डाल देनी है। अगर आपका नाम मान लीजिए जैसे मेरा नाम है राजीव कुमार, ठीक, तो मैं क्या डालूंगा आर ए जे आई, मैं आपको बता देता हूं, ठीक। आगे चलिए मैं अपना ही जो है ओपन कर रहा हूं तो मैं आपको दिखाता हूं। तो आपका आधार कार्ड आपके ऊपर आ गया होगा पीडीएफ बन करके, आप उसको क्लिक कीजिएगा तो इस तरीके से एक पासवर्ड मांगेगा। अब आपको ये पासवर्ड देखिए ना तो इसको कोई कंप्यूटर वाला खोल सकता है ना कोई भी खोल सकता है, ये आपको खुद अपने हाथ से ही करना होगा। तो यहाँ पर जैसे मेरा राजीव कुमार नाम है तो देखिए मैं किस तरीके से भरूंगा। यहाँ पर मैं इसको कैपिटल में करता जाता हूँ आर ए
J और आई, ठीक। मैंने 4 अंक भर दिए अपने। वैसे मेरा नाम R A J I V K U M A R Rajiv Kumar हो रहा था, लेकिन मैंने आर ए जे आई यानी कि 4 अंक भर दिए। उसके बाद मैं date of birth भर दूंगा, जो कि मैं आपको नहीं बताऊंगा, ठीक है ना। तो मैं पहले भर देता हूं और मैंने date of birth डाल दी। अब ये 8 अंक का password हो गया। अब हम जैसे ही ओपन बटन पर अगर क्लिक करते हैं तो ये देखिए मेरा आधार कार्ड जो है आ चुका है। ये आप देख पा रहे होंगे। मैं इसको यहाँ से प्रिंट आउट निकलवा सकता हूँ और प्रिंट आउट निकलवा करके यहाँ से कैंची से कट करके और ये मेरा ओरिजिनल आधार कार्ड बन चुका है। मैं इसको ज़्यादा जूम करके इसलिए नहीं दिखाऊंगा क्योंकि ये मेरी पर्सनल इन्फॉर्मेशन होती है, इसलिए मैंने कई कई जगह ब्लर करके रखा है जो कि आपको नहीं दिख रहा होगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप बड़ी ही आसानी से जो है डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much friend.